हेलो नीट एस्प्रेंट्स, नीट UG24 का रिजल्ट आउट हो चुका है, मार्क्स वर्सिज रेंग क्या रहे हैं, यह हम बताने वाले हैं, सबसे पहले तो आपको घबराना नहीं है दोस्तो, और इस जो डेटा आप देख रहे हैं, बिल्कुल ओफिशल डेटा है, और दोस्तो अगर रिणीट नहीं होता है, तो कटोफ बहुत हाई जाने वाली है, हो सकता है दोस्तो कि रिणीट करवाया जाए, क्योंकि रिजल्ट ही ऐसा आया है, और यह फैसला दोस्तो कोर्ट करेगी हमको नहीं करना है, इसलिए घबराना नहीं है, आराम से जो है इस वीडियो को द नंबर पर 1212 रेंग है, 675 नंबर पर 11600, 665 पर 16985 रेंग, 660 पर 2715, 652 पर 27414, 646 पर 3300, 649 पर 4959 रेंग आ रहा है, 634 पर 4448, 630 पर दोस्तों आप देख सकते हैं 48600 रेंग पहुंच चुका है, 624 पर 54756, 621 पर 56, 609 पर 70512, 585 पर 98,077, 531 पर 1,14, 562 पर 1,26,000 और 560 पर 1,28,000, 550 पर 1,40,000 यानि कि दोस्तों जो ऐसी कटेगरी कटोफ जो 470, 80 पर जाती थी, वो अब की बार 550, 560 पर जाने की उमीद है, यानि कि चली ही जाएगी दोस्तों क्योंकि जैसा रेंक आया है, 560 पर ऐसी कटेगरी की कटोफ दोस्तों, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या कुछ रिजल्ट में ब्लंडर हुआ है, साथ में जनरल कटेगरी कटोफ दोस्तों, आप मान के चलिए, 652 और 660 यहाँ पर लाई करेगी, तो कटोफ कितनी जादा हाई चली गई है और ऐसा क्यों हो सकता है दोस्तों, इसका सिर्फ एक ही कारण है, पेपर बड़े लेवल पर लीक हुआ होगा तभी ऐसा रिजल्ट आया है, क्योंकि पेपर इतना भी इजी नहीं था कि कटोफ इतनी हाई चली जाए,